नई ड्रामा सीरियल dill Hi Tou Hai के आने वाली एपिसोड में मुहीब सबरीन से कहता है, तुम एक दफ़ा सरमद से मिल लो, फिर तुम्हें पता चल जाएगा कि वो कैसा लड़का है। अगर तुम दोनों एक दूसरे को पसंद करते हुए, एक दूसरे को समझते हुए तुम दोनों की सोच एक जैसी हुई तो फिर तुम उससे शादी कर लेना, उससे पहले तुम्हें हाँ नहीं करनी चाहिए। तो सबरीन कहेगी, तुम ठीक कह रहे हो। इधर सरमद जब सबरीन को देखता है तो इसे पहली नज़र में ही सबरीन से मोहब्बत हो जाती है। ये अपनी वालदा से जाकर कहता है कि मैं अपने मामू की बेटी सबरीन से शादी करना चाहता हूँ। तो इसकी वालदा कहेगी, नहीं, तुम्हें अपनी मामू की बेटी सबरीन से नहीं बल्कि अपनी मुमानी की बेटी शानज़े से शादी करनी चाहिए, क्योंकि कल को ये सारी दौलत जायदाद शानज़े की है, सबरीन बेचारी के पास क्या है, उसके पास तो कुछ नहीं। जवाब में सरमद कहता है, मेरे पास अल्लाह का दिया हुआ सब कुछ है, लेकिन मैं शादी करूँगा तो सबरीन से करूँगा क्योंकि मैं उसे बहुत पसंद करता हूँ। तो अपने बेटे की मोहब्बत देखते हुए सरमद की वालदा अपने भाई से बात करती है कि सरमद कहता है वो सबरीन को पसंद करता है, उससे शादी करना चाहता है। तो खावर को भी ये बात बहुत पसंद आती है। वो कहता है, इससे तो अच्छी कोई बात हो ही नहीं सकती कि मेरी बेटी मेरी नज़रों के सामने रहेगी। खावर इस बात पे बहुत खुश होता है। सरमद जब अपने मामू से मिलने के लिए आता है तो खावर सरमद से कहता है कि तुमने अपनी वालदा से कहा है कि तुम सबरीन से मोहब्बत करती हो, उससे शादी करना चाहते हो। जवाब में सरमद कहेगा, जी मामू ये बात ठीक है। तो फिर खावर कहता है, जाओ फिर तुम सबरीन को कहीं घुमाने फिराने ले जाओ ताकि तुम दोनों में अंडरस्टैंडिंग हो जाए। तो सरमद कहेगा, ठीक है मामू, मैं अभी सबरीन को कॉल करता हूँ, उसे कहीं शॉपिंग पे ले जाता हूँ और कहीं डिनर वगैरह करवाता हूँ। तो सरमद सबरीन की खाला को कॉल करके उसे कहता है कि मैं सबरीन को अपने साथ बाहर शॉपिंग पे लेकर जाना चाहता हूँ। तो इसकी खाला कहती है, जी ज़रूर, मुझे इस बात पे कोई एतराज़ नहीं। सबरीन सरमद के साथ डिनर पे जाती है। तो सरमद सबरीन से कहता है कि आप बहुत प्यारी हैं, उससे ज़्यादा आपका नेचर बहुत प्यारा है, अगर आप मेरे हक़ में फ़ैसला देंगी तो सबरीन शर्माते हुए कहेगी कि मेरे हक़ में मेरे माँ बाप जो फ़ैसला करेंगे मुझे वो कबूल है।
तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा।
इधर खावर अपनी बीवी को बताता है कि सरमद और सबरीन की मैं शादी करना चाहता हूँ। सरमद सबरीन को पसंद करता है और सबरीन को भी इस रिश्ते से कोई इनकार नहीं। अच्छा है, इस तरह हमारी बेटी हमारे साथ रहेगी और सरमद बहुत अच्छा है, वो मेरी बेटी को बहुत खुश रखेगा। जवाब में खावर की बीवी गुस्से में कहती है कि खावर साहब, मेरी बेटी शानज़े सरमद को पसंद करती है, अगर सरमद के साथ किसी की शादी होगी तो वो शानज़े की होगी। जवाब में खावर कहता है कि तुम ये क्या कह रही हो।
पहले तो तुमने कभी मुझसे ऐसी बात नहीं की। वैसे भी सरमद सबरीन को पसंद करता है तो वो शानज़े से शादी क्यों करेगा? अब ये भी तुम्हारी कोई नई ज़िद है कि सबरीन और सरमद की शादी ना हो जाए। लेकिन सरमद सबरीन को पसंद करता है, इसलिए वो शादी भी सबरीन से ही करेगा। अगर ऐसी कोई बात थी भी तो तुमने मुझे पहले बताना था। अब फैसला हो चुका है, अब सरमद और सबरीन की शादी ही होगी। एक तरफ तो सबरीन की वालदा इसकी दुश्मन बन जाएगी, वो हर मुमकिन कोशिश करेगी कि सरमद और सबरीन की शादी ना हो। दूसरी तरफ अबीरा भी ये बात नहीं बर्दाश्त कर सकती कि सबरीन की शादी इतने अच्छे ऊंचे ख़ानदान में हो और वो अमेरिका चली जाए। ये बात इसके बर्दाश्त से बाहर है, क्योंकि वो सारी उम्र अपनी उतरन सबरीन को पहनाती रही है। अब वो किस तरह ये बात बर्दाश्त करेगी कि सबरीन की शादी किसी ऊंचे ख़ानदान में हो जाए। वो सबरीन से बहुत हसद करती है। वो चाहती है कि सबरीन की किसी घटिया गरीब शख्स से शादी हो, इसलिए अब वो सबरीन पे इल्ज़ाम लगाना शुरू कर देगी कि ये मुहीब के इर्द गिर्द घूमती है, इस पे डोरे डालने की कोशिश करती है। इसलिए अबीरा सबसे पहले अपने दोस्त को बताती है कि मैं अब मुहीब से शादी नहीं करना चाहती, क्योंकि वो मेरी बहन सबरीन के पीछे लगा हुआ है, उन दोनों में कुछ ऐसा ज़रूर है। जवाब में अबीर का दोस्त कहता है कि तुम और मुहीब तो दोनों एक दूसरे को बहुत पसंद करते हो और बहुत जल्द तुम दोनों की शादी होने वाली है, अब इस तरह किस तरह तुम इस शादी को रोक सकती हो। जवाब में अबीर कहती है, मैं ऐसे शख्स से शादी नहीं कर सकती जो मुझसे ज़्यादा किसी और को ज़्यादा अहमियत दे। वो आजकल सबरीन को बहुत अहमियत दे रहा है। इधर शादी की फुल तैयारियां होती हैं तो अबीर अपनी वालदा से आकर कहती है कि मैं अभी ये शादी नहीं कर सकती। तो इसकी वालदा कहती है तुम्हें क्या हुआ है, अब सब तैयारियां हैं, सबको हमने कार्ड भेज दिए हैं, अब किस तरह इस शादी को मना करें। पहले तुम कहती थी कि मुझे ये शादी जल्द करनी है, अब तुम कहती हो कि मैंने ये शादी अभी नहीं करनी। तुम्हारे दिमाग में क्या चल रहा है? अब ये नहीं कि हर ज़िद तुम्हारी पूरी होगी, ये कोई मामूली बात नहीं है कि जब तुमने चाहा तुम्हारी शादी हो जाएगी, जब तुमने चाहा तुम इस शादी को रोक दोगी। जवाब में अबीर कहती है कि ये आपकी टेंशन है कि आप किस तरह इस शादी को रोकेंगी, ये मेरी टेंशन नहीं, आपको पता है मैंने जो बात कहनी होती है वो मैं करके रहती हूँ। तो इसकी वालदा जवाब में कहती है इसीलिए मैं कहती हूँ कि सबरीन तुमसे लाख दर्जा बेहतर है, मैं उसे जो बात कहती हूँ वो मेरी बात मानती है, लेकिन तुमने आज तक मेरी कोई बात नहीं मानी। जवाब में अबीर गुस्से में कहती है कि ख़बरदार, आपने सबरीन को मुझसे कंपेयर करने की कोशिश की।
आप जानती हैं कि मेरे सामने उसकी कोई अहमियत नहीं, मैंने हमेशा उसको जूती की नोक पे रखा है। इधर अबीर की वालदा बहुत ही परेशान होती है कि अब वो किस तरह मुहीब के वालदैन को जवाब दे कि अभी अबीर ये शादी नहीं करना चाहती। अबीरा कौन सा किसी से डरती है, इसलिए जब उसके दिल में जो बात आती है वो कह देती है। ये बहुत ही मुंह फट और बदतमीज़ लड़की है, इसलिए जब मुहीब और सबरीन कॉलेज से वापस आ रहे होते हैं तो ये सब के सामने मुहीब से कह देती है कि तुम सबरीन से ही शादी कर लो, हर वक्त तुम इसके इर्द गिर्द घूमते रहते हो, तुम्हें मेरी तो कोई परवाह ही नहीं। मुझे लगता है तुम मुझसे ज़्यादा सबरीन को पसंद करते हो, तुम मुझे इसीलिए अहमियत नहीं दे रहे। मुहीब कहेगा, अबीरा तुम कैसी बातें कर रही हो, तुम्हें क्या हो गया है, मैंने तुम्हारी कौन सी बात नहीं मानी। जवाब में अबीरा कहती है कि तुम मेरी कोई बात नहीं मानते, तुम दोनों में ज़रूर कोई ऐसी बात है जो हर वक्त हंसते खेलते रहते हो, जहाँ कहीं जाना होता है तुम सबरीन को अपने साथ लेकर जाते हो। तुम्हारी ये मजाल कि तुम सबरीन को अपने साथ कॉलेज लेके जाते हो, उसे वापस लेके आते हो। जवाब में मुहीब अबीरा को बहुत समझाने की कोशिश करता है कि तुम्हें कोई गलत फहमी हुई है, मैं तो सबरीन को इसलिए अहमियत देता हूँ कि ये सिर्फ़ और सिर्फ तुम्हारी बहन है, मैं तुम्हारी खुशी की खातिर करता हूँ जो कुछ भी करता हूँ। जवाब में अबीरा कहती है, मुझे तुमसे शादी करनी ही नहीं, तुम जाओ सबरीन से ही शादी करो। इधर मुहीब की वालदा को तो अबीरा पहले ही बिल्कुल पसंद नहीं थी कि ये मुंह फट है, किसी का लिहाज नहीं करती। वो तो ख़ुद नहीं चाहती कि मुहीब की शादी अबीरा से हो, इसका इकलौता इकलौता बेटा है। वो तो ख़ुद चाहती है कि मुहीब की शादी सबरीन से हो, उसे सबरीन बहुत पसंद है।